वेल्कम बाक टू आवर चैनल आज हम लोग बात करेंगे वेस्टेबल ट्रेनिंग के बारे में तो वेस्टेबल ट्रेनिंग को स्थार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बता दूँ जो यह मैं कंटेंट पढ़ा रहा हूं यह और खास बात इस बुक की यह है कि आपको इसमें चैप्टर वाइज मिल जाता है और साथी साथ इसकी लैंगविज बहुत एजी है तो बुक मुझे काफी पसंद है इसलिए मने आपको बता दिया यह एमजोन पे इजिली एवलेबर भी है चलिए शुरू करते हैं वेस्टेब वर्क इन्वार्मेंट विथिन डा कंट्रोल सेटिंग एंग्जामपल टेंड इन्टिवीज्वल ऑन दे कस्तमर सर्विस प्रोसीजर यूजिंग प्रेप्लिकेट सेट इस ब्सेंडिक्टे इस इंटराक्टिंग विड रियल कस्तमर तो लेकि यहां पर जो हमारा अबजेक् हुआ है ठीक है उसको इस तरीके का control environment दिया जाता है कि वो उसको लगे कि वो company में बैठके उस particular काम को कर रहा है जैसे इसमें example में दिया हुआ है customer service के एक किसी को training दी जाती है तो उनको जिस तरीके से phone जिस तरीके से headphone लगाते हैं जिस तरीके से mic लगता है उनको उसी तरीके स होता है वो भी अलग से इंसान वहीं बैठा होता है ठीक है तो वो phone पर उनसे बात करता है ताकि उनको समझ में आए क्या technicalities है क्या customer हम से पूछ सकता है क्या चीज़ हमको जवाब देना है ठीक है तो vegetable training basically employees को इसलिए दी जाती है ठीक है candidates को इसलिए दी जाती है ताकि वो actual working environment को महसूस कर पाएं ठीक है और उनको फी लोगों कि हाँ कि इस working environment में क्या problems आ सकती है इसमें बहुत सारी case study भी कराए जैता है जैसे अब customer अगर आपको कुछ कह रहा है तो आप उसका जवाब कैसे देंगे तो live वहाँ पे customer आपको phone पे आ गया मतलब एक किसी दूसरे candidate को या effective training method है बहुत सारी companies इसको use करती है बहुत सारी training institute भी इसको use करती है क्योंकि इसको use करने से जो भी employee जो भी candidate वहाँ पे trained हो रहा है उसको बहुत confidence आता है ठीक है और जो गलतियां वो करता है वो गलती उस particular training में सही भी कर दी जाती है तो बहुत effective method है यह training देनेगा clear है तो student को कोई भी दिक्कत हो तो आप इसको नीचे comment में लिख सकते हैं thank you student for watching आमाच आनको please subscribe करिए और share करिए thank you